Hey guys, welcome to the video. तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि एक Private RDS को SSH tunnel के थ्रू कैसे कनेक्ट करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए AWS console में RDS service में ये क्रिएट डेटाबेस का बटन है, उस पर क्लिक कर देते हैं और डेटाबेस को क्रिएट कर लेते हैं, स्टैंडर्ड क्रिएट, और इंजन ऑप्शन में से MySQL को सिलेक्ट कर लेते हैं। और ये जो वर्जन है इंजन वर्जन 8.0.33, उसी के साथ आगे बढ़ते हैं और टेम्पलेट में फ्री टीयर का टेम्पलेट चूज़ कर लेते हैं। और उसके नीचे आता है सेटिंग्स, उसमें जो DB इंस्टेंस आइडेंटिफायर का नाम है उसको चेंज करके my D B hyphen one कर देते हैं। इसके नीचे है क्रेडेंशियल सेटिंग्स, इसमें है मास्टर यूज़र नेम जो कि डिफ़ॉल्ट है एडमिन, तो डिफ़ॉल्ट रहने देते हैं। इसके आगे है manage master credentials in AWS secret manager, तो हमारे क्रेडेंशियल है वो सीक्रेट मैनेजर के थ्रू भी हम मेंटेन और रोटेट करवा सकते हैं, जैसे कि हमने प्रीवियस वीडियो में देखा था how to use secret manager, जिसकी लिंक अगेन आपको आई बटन पे मिल जाएगी। तो अभी फ़िलहाल ये सीक्रेट मैनेजर में अपने क्रेडेंशियल्स सेव नहीं करवाते हैं। ऑटो जनरेट ए पासवर्ड, तो फिलहाल ऑटो जनरेट नहीं करवा के हम अपना खुद का एक सिंपल सा पासवर्ड दे देते हैं। Let's say admin underscore one two three और repeat password admin underscore one two three, जो कि सिंपल पासवर्ड है। यहाँ पे फ्री टीयर है तो लिमिटेड इंस्टेंस ही अवेलेबल है, तो इसमें से ये D B dot T three dot micro है उसको सिलेक्टेड रहने देते हैं। और यहाँ पे नीचे एक सेटिंग है स्टोरेज रिलेटेड, जिसमें ट्वेंटी जी बी डिफ़ॉल्ट है तो उसको रिड्यूस करके टेन जी बी कर देते हैं, क्योंकि ये सिर्फ डेमो पर्पस के लिए है तो हमें ज़्यादा साइज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उसके नीचे है स्टोरेज ऑटो स्केलिंग, जो कि रिक्वायर्ड नहीं है तो डिसेबल कर देते हैं। Connectivity, don't connect to an E C two compute resource, जो कि डिफ़ॉल्ट सेटिंग है तो उसी को रहने देते हैं। वर्चुअल Private Cloud VPC, तो इसके लिए डिफ़ॉल्ट VPC चूज़ कर लेते हैं। और बेसिकली उसका जो सबनेट ग्रुप बना हुआ है वो भी एक ही है तो वो भी सिलेक्टेड है डिफ़ॉल्ट। यहाँ पे एक मेन सेटिंग्स है पब्लिक एक्सेस, जो कि हमें नो देना है, क्योंकि हम एक Private RDS क्रिएट कर रहे हैं तो हमें पब्लिक एक्सेस नो देना है ताकि ये पब्लिकली एक्सेसिबल ना रहे। इसके नीचे स्क्रॉल करते हैं तो आता है VPC सिक्योरिटी ग्रुप, तो हम एक नया सिक्योरिटी ग्रुप बना लेते हैं स्पेसिफिकली ये RDS database के लिए। तो let's say इसका नाम देते हैं new RDS security group means SG, और अवेलेबिलिटी जोन का नो प्रेफरेंस फिलहाल सिलेक्ट कर लेते हैं ताकि रैंडमली कोई भी एक अवेलेबिलिटी जोन में ये हमारा RDS इंस्टेंस है वो क्रिएट कर ले। RDS प्रॉक्सी जो कि हमें नहीं चाहिए, एडिशनल कॉन्फ़िगरेशन देख लेते हैं, तो उसमें है डेटाबेस पोर्ट जो कि डिफ़ॉल्ट है 3306, तो उसे भी चेंज नहीं करते हैं। उसके नीचे है डेटाबेस ऑथेंटिकेशन, तो उसमें पासवर्ड ऑथेंटिकेशन जो कि बेसिक है उसी को सिलेक्टेड रखते हैं अभी के लिए। उसके नीचे है मॉनिटरिंग जो कि हमें नहीं चाहिए अभी फ़िलहाल के लिए, डेमो पर्पज़ के लिए क्रिएट कर रहे हैं तो मॉनिटरिंग को डिसेबल ही रखते हैं। उसके नीचे है एडिशनल कॉन्फ़िगरेशन, उसमें आता है इनिशियल डेटाबेस नेम। जैसे ही हमारा ये RDS का डेटाबेस क्रिएट हो उसके अंदर एक इनिशियल डेटाबेस का कुछ हमें नाम देना है तो यहाँ से दे सकते हैं, जो कि जैसे ही RDS database क्रिएट होगा उसके अंदर ये डेटाबेस पहले से ही बना हुआ रहेगा, तो उसका नाम दे देते हैं माई डी बी, और उसका डी बी पैरामीटर ग्रुप और ऑप्शन ग्रुप जो डिफ़ॉल्ट है वही रहने देते हैं। उसके नीचे है इनेबल ऑटोमेटेड बैकअप, तो फिलहाल के लिए हमें कोई बैकअप नहीं चाहिए तो डिसेबल कर देते हैं। एनक्रिप्शन भी मैंडेटरी नहीं है तो उसको भी डिसेबल रख देते हैं। लॉग फिलहाल डेमो के लिए है तो नहीं चाहिए आपको। प्रोडक्शन लेवल का अगर RDS क्रिएट करना है तो ये सब चीज़ें आपको एनेबल रखनी है। उसके नीचे जाते हैं मेंटेनेंस, तो अभी मेंटेनेंस की भी ज़रूरत नहीं क्योंकि वैसे भी हम ये जो RDS का डेटाबेस है वो आफ्टर डेमो क्लीन अप कर देंगे, तो वर्जन अपग्रेड की भी कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके नीचे आता है maintenance window, no preference, deletion protection. यहाँ पे इनेबल डिलीशन प्रोटेक्शन भी कर सकते हैं अगर एक्सीडेंटली हम ये चाहते हैं कि हमारा डेटाबेस डिलीट ना हो तो इस डिलीशन प्रोटेक्शन को भी इनेबल कर सकते हैं। फिलहाल ये डिसेबल रखते हैं क्योंकि हमें ये एनीवे डिलीट ही करना है। उसके नीचे आता है एस्टिमेटेड मंथली कॉस्ट जो कि सिर्फ एक नोटिफिकेशन है, और उसके नीचे है estimated monthly cost of RDS so and so. So अभी क्रिएट कर देते हैं डेटाबेस, यहाँ से क्लोज कर देते हैं। ये डेटाबेस क्रिएशन वाले पार्ट को फास्ट फॉरवर्ड कर देते हैं। ओके, तो हमारा RDS database है वो क्रिएट हो चुका है, और यहाँ पे से हम उसकी कनेक्शन की जो डिटेल है उसको कॉपी करके लोकल में कहीं पे सेव कर लेते हैं। यहाँ से कॉपी एंड ये जो हमारा विजुअल स्टूडियो कोड एडिटर है उसमें जाके पेस्ट कर लेते हैं, और वापस चले जाते हैं RDS के सिक्योरिटी ग्रुप में। तो इसके लिए ये जो RDS क्रिएट हुआ है उसमें क्लिक कर देते हैं, और यहाँ पे उसका एक सिक्योरिटी ग्रुप बना हुआ है उसको नई टैब में ओपन कर लेते हैं। और इसके इनबाउंड रूल्स को अगर चेक करें तो इसमें एक इनबाउंड रूल है, इसको एडिट में चले जाते हैं। एक इनबाउंड रूल है 3306 जो कि खुद के ही आईपी के लिए अलाउड है।
तो इसमें एक नया रूल लिख देते हैं कि 3306 पोर्ट है वो बेसिकली सारे IPv4 के लिए अलाउ हो जाए और इसको सेव कर लेते हैं। क्योंकि ये जो 3306 है वो कोई भी IPv4 के लिए अलाउ है, टेक्निकली हम ये जो RDS database है वो हमारे लोकल से भी एक्सेस कर पाने चाहिए। तो इसके लिए टेस्ट करते हैं एक MySQL client से कि ये जो डेटाबेस है वो 3306 पोर्ट पे उसकी डिटेल के थ्रू कनेक्ट होता है या नहीं। तो इसके लिए वापस चले जाते हैं कोड एडिटर में और ये डिटेल एक के बाद एक हमारे जो MySQL के जो क्लाइंट है SQL Tron करके उसमें पेस्ट करके देख लेते हैं। तो इसके लिए ओपन कर लेते हैं SQL Tron, इसको फुल स्क्रीन में ओपन कर देते हैं और यहाँ से कनेक्शन की डिटेल ऐड करते हैं। लेट से MySQL RDS और यहाँ से डेटाबेस का टाइप सिलेक्ट कर लेते हैं जो कि है MySQL host, जो कि हमने जो सेव किया है ये mydb-1, तो इसको होस्ट रख देते हैं। पोर्ट 3306 जो कि सेम पोर्ट है, यूज़र है एडमिन और पासवर्ड है एडमिन अंडरस्कोर वन टू थ्री और इनिशियल डेटाबेस है माई डी बी जो कि हमने क्रिएट किया था। और यहाँ से एक बार चेक कर लेते हैं ये पासवर्ड एडमिन अंडरस्कोर वन टू थ्री और ओके सही पासवर्ड है। तो अभी इस कनेक्शन को टेस्ट करते हैं, क्योंकि ये प्राइवेट कनेक्शन है, प्राइवेट RDS का डेटाबेस है, तो कनेक्शन करने में टाइम लग रहा है और यहाँ पे at the end we are getting connect time out, क्योंकि ये जो प्राइवेट RDS है वो लोकल के थ्रू एक्सेसिबल नहीं है। तो इसी के लिए हमें फ़िलहाल एक tunnelling के लिए एक EC2 instance set करना है और फर्दर हम tunnelling के ऑप्शन से ये प्राइवेट डेटाबेस है उससे कनेक्ट कर पाएंगे। तो इसके लिए वापस चले जाते हैं AWS console में, जहाँ पे हमें क्रिएट करेंगे एक tunnelling पर्पस के लिए EC2 instance. तो इसके लिए चले जाते हैं AWS के कंसोल में, यहाँ से EC2 service को सिलेक्ट कर लेते हैं, नई टैब में ओपन कर लेते हैं। तो EC2 instance create करने के लिए यहाँ से लॉन्च इंस्टेंस में चले जाते हैं और यहाँ पे इंस्टेंस का कुछ नाम दे देते हैं, लेट से RDS tunnel. AMI में Ubuntu 20 को चूज़ कर लेते हैं और यहाँ पे फ्री टीयर एलिजिबिलिटी 2 माइक्रो को सिलेक्टेड रहने देते हैं। और की पेयर में देखें तो ये जो RDS की की पेयर है जो कि फ़िलहाल के लिए मेरे लोकल मशीन में सेव्ड है, तो उसको सिलेक्ट कर लेते हैं R D S dot pem file को। नेक्स्ट है नेटवर्क सेटिंग, तो उसमें हमें चूज़ करना है डिफ़ॉल्ट VPC जो कि ऑलरेडी सिलेक्टेड है यहाँ पे। डिफ़ॉल्ट VPC इसलिए रखना है कि क्योंकि हमारा RDS है वो भी डिफ़ॉल्ट VPC में है, तो ये जो EC2 instance create होगा उसको फर्दर RDS का एक्सेस डायरेक्टली हमें मिल जाएगा सिक्योरिटी ग्रुप के थ्रू, क्योंकि दोनों एक ही VPC में रहेंगे तो EC2 को RDS एक्सेसिबल रहेगा यूजिंग सिक्योरिटी ग्रुप। तो यहाँ पे डिफ़ॉल्ट VPC रहने देते हैं। नेक्स्ट है सिक्योरिटी ग्रुप के रिलेटेड सेटिंग, तो इसके लिए हम नया एक सिक्योरिटी ग्रुप क्रिएट कर लेते हैं। उसमें अलाउ SSH ट्रैफिक यानी कि पोर्ट 22 ओपन रखते हैं, क्योंकि हमें SSH tunneling करना है तो उसके लिए पोर्ट 22 ओपन चाहिए। और नेक्स्ट है H T T P and H T T P S port, जिसकी हमें ज़रूरत नहीं है तो उसको एनेबल या डिसेबल रखे, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो फिलहाल के लिए डिसेबल रखते हैं। और यहाँ पे स्टोरेज है eight G B which is enough, because ये इंस्टेंस हमें सिर्फ टनलिंग के लिए यूज़ करना है, तो इसमें हमें स्टोरेज की इतनी ज़रूरत नहीं है। इसके नीचे एडवांस डिटेल में अगर जाएँ तो इसमें हम यूज़र डेटा में MySQL क्लाइंट को इंस्टॉल कर देते हैं ताकि हम चेक कर सकें कि ये जो इंस्टेंस है EC2 क्रिएट होगा उससे हम RDS को एक्सेस कर पाएंगे या नहीं, वो चेक करने के लिए EC2 में जैसे ही लॉन्च हो MySQL क्लाइंट इंस्टॉल होके आ जाए, उसके लिए यूज़र डेटा में स्क्रिप्ट लिख देते हैं MySQL क्लाइंट को इंस्टॉल करने की। तो इसके लिए यहाँ पे ऑलरेडी स्क्रिप्ट प्रिपेयर्ड है जो कि MySQL क्लाइंट को इंस्टॉल करे जैसे ही ये EC2 लॉन्च हो। तो ये जो स्क्रिप्ट है शेल स्क्रिप्ट वो इसमें पेस्ट कर देते हैं। बेसिकली दो कमांड है, एक पैकेज को अपडेट करेगा और दूसरा है वो MySQL क्लाइंट को इंस्टॉल करेगा। तो ये है सेटिंग्स, और अब जाके क्रिएट कर देते हैं इंस्टेंस। क्लिक कर लेते हैं लॉन्च इंस्टेंस बटन और यहाँ पे व्यू ऑल इंस्टेंसेस में चले जाते हैं और ये पार्ट को फास्ट फॉरवर्ड कर देते हैं, तब तक इंस्टेंस क्रिएट होके रेडी हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे EC2 इंस्टेंस है वो क्रिएट हो चुका है। तो इसकी डिटेल में जाके इसका सिक्योरिटी ग्रुप कौन सा क्रिएट हुआ है वो देखते हैं। तो ये है लॉन्च विजार्ड 4 करके एक सिक्योरिटी ग्रुप क्रिएट हुआ है ये EC2 इंस्टेंस के साथ, जिसमें 22 पोर्ट है वो अलाउड है एवरी IPv4 एड्रेस के लिए। बेसिकली ये इंस्टेंस को हम कहीं से भी कनेक्ट कर पाएंगे क्योंकि इसका 22 पोर्ट है वो ओपन है सभी के लिए। तो अभी हमें क्या करना है कि इसका जो सिक्योरिटी ग्रुप है उसको RDS का एक्सेस देने के लिए RDS का सिक्योरिटी ग्रुप में 3306 पोर्ट पे ये सिक्योरिटी ग्रुप को अलाउ करना है। तो इसके लिए चले जाते हैं RDS में और ये है RDS का सिक्योरिटी ग्रुप। इसमें जाके 3306 पोर्ट पे हमें EC2 का जो सिक्योरिटी ग्रुप है उसको अलाउ करना है। तो इसके लिए इनबाउंड रूल में चले जाते हैं और एडिट इनबाउंड रूल में चले जाते हैं। प्रीवियसली हमने ये जो 3306 है वो एनी IPv4 के लिए अलाउ किया था, पर हमारा ये जो RDS है वो प्राइवेट है, तो ये चीज़ है वो कोई मैटर नहीं करती, तो इसको हम डिलीट भी कर सकते हैं। और यहाँ से नया रूल ऐड करते हैं कि 3306 है वो अभी लॉन्च विजार्ड 4 जो कि EC2 का सिक्योरिटी ग्रुप है उसके लिए अलाउ हो, तो ये रूल हम यहाँ पे सेव कर देते हैं। और अभी कनेक्ट कर लेते हैं EC2 इंस्टेंस को यूजिंग SSH। तो यहाँ पे इंस्टेंस में चले जाते हैं, यहाँ पे EC2 को सिलेक्ट करके कनेक्ट पे क्लिक करते हैं और ये जो कनेक्शन स्ट्रिंग है उसको कॉपी कर लेते हैं और लोकल में टर्मिनल में जाके ये इंस्टेंस को कनेक्ट करके चेक करते हैं कि ये इंस्टेंस है उसको MySQL का एक्सेस है या नहीं। तो इसके लिए टर्मिनल ओपन कर लेते हैं फुल स्क्रीन में और यहाँ पे RDS spam है उसका पाथ डाउनलोड में है, तो यहाँ पे पाथ को चेंज कर लेते हैं। यस, ओके, हम EC2 में यहाँ पे कनेक्ट हो चुके हैं। तो इसको क्लियर करके यहाँ पे MySQL को कनेक्ट करने की ट्राई करते हैं। पहले चेक कर लेते हैं MySQL क्लाइंट है वो इंस्टॉल है या नहीं। MySQL डैश डैश वर्जन, तो यहाँ पे MySQL क्लाइंट है वो ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है। तो इससे हम वो जो RDS है उसको कनेक्ट करने की ट्राई करते हैं। टेक्निकली कनेक्ट हो जाना चाहिए क्योंकि RDS है वो EC2 इंस्टेंस के लिए एक्सेसिबल है यूजिंग सिक्योरिटी ग्रुप एक्सेस। तो यहाँ से कमांड है MySQL डैश एच और होस्ट का नाम जो कि हमने यहाँ पे सेव करके रखा है, डैश यूज़र जो कि है एडमिन और डैश पी जो कि है password admin underscore one two three. Okay, तो हम यहाँ पे हमारा जो Private RDS है वो ये EC2 इंस्टेंस में फ़िलहाल कनेक्ट हो चुका है। अभी भी हमारे लोकल मशीन में कनेक्ट नहीं हुआ क्योंकि उसके लिए हमें tunnel सेट करनी है थ्रू दिस EC2 इंस्टेंस. तो अभी हमारे ये जो EC2 इंस्टेंस है वो फ़िलहाल RDS को एक्सेस कर पा रहा है क्योंकि जैसे ही हमने MySQL क्लाइंट के कमांड में ये जो होस्ट यूज़र नेम और पासवर्ड पास किया तो हम MySQL के प्रॉम्प्ट तक पहुंच गए जो कि है हमारा Private RDS का MySQL। तो यहाँ पे अगर कंफर्म करें तो शो डेटाबेसेस में चेक करके कंफर्म कर सकते हैं। तो इसमें हमारा ये जो my D B table, my D B database भी है, तो इसे हमें पता चलता है कि ये हमारा RDS ही है जो यहाँ पे कनेक्ट हुआ है। तो अभी यही RDS को हमें कनेक्ट करना है हमारे लोकल मशीन से। तो इसके लिए हमें ये EC2 इंस्टेंस के थ्रू एक tunnel सेट करनी है जो कि इवेंचुअली जाएगी RDS तक। तो फिलहाल यहाँ पे ये MyDB का यूज़ करके एक टेबल क्रिएट कर लेते हैं सैम्पल। तो यूज़ MyDB और इंटरनेट पे जाके कोई एक टेबल क्रिएशन की सिंटैक्स लेके कोई एक MySQL टेबल क्रिएट कर लेते हैं।
तो यहाँ से ये एग्जांपल है, उसको कॉपी पेस्ट कर लेते हैं और चले जाते हैं RDS में और एंटर और चेक कर लेते हैं कि टेबल क्रिएट हुआ है या नहीं। तो यहाँ पे पर्सन्स नाम का एक टेबल हमने ये EC2 instance से RDS को कनेक्ट करके ये MyDB database में ये टेबल क्रिएट कर दिया है, जिसमें कि ये सारे फील्ड्स हैं। तो अभी ये टेबल क्रिएट हो गया है, फिलहाल इसको एग्जिट कर देते हैं। और ये जो EC2 instance connect हो रखा है यहाँ पे, उससे भी एग्जिट हो जाते हैं और वापस चले जाते हैं हमारे लोकल के प्रॉम्प्ट पे। तो फिर अगेन हम आ गए हैं लोकल के प्रॉम्प्ट में। अभी क्या हो रहा था कि EC2 instance के थ्रू RDS access हो रहा था, अभी हमें लोकल मशीन के थ्रू एक्सेस करना है RDS यूजिंग tunnel. तो इसके लिए SQL Tron में एक ऑप्शन आता है tunnel का, उसमें हमें रिक्वायर्ड डिटेल्स है वो फिलअप करनी है। बेसिकली ये जो हमने प्रीवियसली डिटेल प्रोवाइड की थी उससे कनेक्शन नहीं हो पा रहा था, तो इसके लिए यहाँ पे एक ऑप्शन आता है SSH tunnel. ये SSH tunnel का ऑप्शन आपको कोई भी MySQL client related जो सॉफ्टवेयर है, जैसे कि MySQL Workbench हो गया, ऐसा कोई सॉफ्टवेयर है उसमें ये SSH tunneling का ऑप्शन रहेगा, जिसमें कि हमें हमारे EC2 instance को कनेक्ट करने की जो डिटेल है SSH connection की, उसकी डिटेल्स यहाँ पे प्रोवाइड करनी है। तो उसका SSH address यहाँ पे प्रोवाइड करना है, होस्ट जो कि हमें यहाँ से मिलेगा, ये जो कि होस्ट पार्ट है वो हमें यहाँ देना है। और पोर्ट 22 क्योंकि SSH tunnel है, यूज़र है उबंटू, पासवर्ड नहीं है क्योंकि की बेस्ड लॉगिन है, तो यहाँ पे से हमें हमारी जो PAM file है उसको सिलेक्ट करना है। और ये हो गया tunnel का ऑप्शन। तो यहाँ पे फिर से जाके टेस्ट करते हैं, तो हमारा कनेक्शन है वो सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है। तो अभी इस कनेक्शन को सेव कर देते हैं और चेक करते हैं कनेक्ट करके कि ये वही RDS है। ओके, तो हम यहाँ पे देख सकते हैं कि हमने जो पर्सन टेबल क्रिएट किया था SSH tunnel वाले EC2 में से MySQL को कनेक्ट करके, वो यहाँ पे विजिबल है, पर्सन्स नाम का टेबल और ये सारे उन उसके फील्ड्स। तो ऐसे हमने Private RDS को SSH tunnel के थ्रू हमारे लोकल मशीन से एक्सेस किया। इसके अलावा और एक कमांड है जो कि Private RDS के पोर्ट को SSH tunnel के थ्रू लोकल पोर्ट से बाइंड करता है और फर्दर हम वो लोकल होस्ट से Private RDS को कनेक्ट कर पाएंगे। तो उसके लिए अगेन ये जो कनेक्शन है उसको क्लोज कर देते हैं और यहाँ से एक नया कनेक्शन ऐड करते हैं। और उससे पहले वो शेल का कमांड है, शेल स्क्रिप्ट का कमांड, उसको जाके एक्सप्लोर करते हैं। वो हमने यहाँ पे पहले से प्रिपेयर करके रखा है उसका जेनेरिक वर्जन। तो कमांड है S S H hyphen I और फिर PAM file का पाथ जो कि EC2 को कनेक्ट करने की PAM file है। उसके बाद आता है डैश एल और फिर लोकल पोर्ट। तो डेटाबेस का जो 3306 पोर्ट है वो हमें लोकल के कौन से पोर्ट से कनेक्ट करना है वो यहाँ पे हम डिसाइड कर सकते हैं। तो लेट से लोकल का पोर्ट देते हैं 1122। बेसिकली यहाँ पे हम कोई भी लोकल का पोर्ट दे सकते हैं जो कि अवेलेबल हो। और यहाँ पे हमें देना है RDS का होस्ट, Private RDS का होस्ट जो कि हमने यहाँ पे ऑलरेडी सेव करके रखा था, तो इसको सिलेक्ट करके यहाँ पे दे सकते हैं। और यहाँ पे डीबी पोर्ट जो कि है 3306, तो ये 3306 ये RDS का हमारे 1122 लोकल होस्ट से मैप होगा। और यहाँ पे SSH user at the rate SSH host, तो ये हमारे EC2 का कनेक्शन स्ट्रिंग है, और ये हम यहाँ से ले सकते हैं directly Ubuntu at the rate ये जो DNS create हुआ है वो, तो इसको रिप्लेस कर देते हैं। तो ये हमारा Tunneling का कमांड है वो पूरा प्रिपेयर हो गया है। तो ये क्या करेगा कि ये एक tunnel है वो SSH में क्रिएट कर देगा और Private RDS का 3306 पोर्ट है वो हमारे लोकल होस्ट के 1122 पोर्ट के साथ बाइंड कर देगा। तो इसके लिए एक टर्मिनल ओपन करके ये tunnel है वो यहाँ पे रन कर देते हैं। ओके, तो ये यहाँ पे tunnel है वो क्रिएट हो चुकी है और ये अभी हम ये जो देख रहे हैं वो हमारे EC2 instance का प्रॉम्प्ट है। तो अभी हम वापस एक कनेक्शन बनाए, let's say RDS using local host. हम वही RDS use करेंगे प्राइवेट वाला जो अभी हमने अमेज़न पे क्रिएट, AWS पे क्रिएट किया। यहाँ से MySQL, अभी यहाँ पे हमने पोर्ट और होस्ट दोनों को बाइंड किया है, तो यहाँ पे हम Private RDS का होस्ट ना देते हुए देंगे लोकल होस्ट और यहाँ पे पोर्ट देंगे 1122 जो कि लोकल होस्ट का पोर्ट है। यूज़र अगेन सेम एडमिन और password admin at the rate admin underscore one two three जो कि हमने RDS के क्रिएशन टाइम पे दिया था, वो सेम सेम चीज़, सिर्फ चेंज है सर्वर एड्रेस और पोर्ट। और अभी यहाँ पे हमने हमें tunnel चूज़ नहीं करना है क्योंकि tunnel हमने यहाँ पे ऑलरेडी क्रिएट कर रखी है जो कि टर्मिनल में क्रिएटेड है। तो अभी यहाँ पे tunnel क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं है। लोकल होस्ट 1122 1122 पोर्ट से वही एक्सेस होगा हमारा Private RDS. तो इसको भी टेस्ट करते हैं। तो यहाँ पे कनेक्शन सक्सेसफुल दिखा रहा है। अभी इसको सेव करके इसको भी कनेक्ट करते हैं। तो यहाँ पे माई डीबी में हम देख सकते हैं कि वही हमारा सेम पर्सन टेबल और उसके सब फील्ड्स हैं वो दिख रहे हैं। तो ऐसे हम SSH tunnel terminal के थ्रू भी लोकल होस्ट से होस्ट और पोर्ट बाइंड करवा के SSH tunnel का यूज़ कर सकते हैं। तो ये दो ऑप्शन हमने देखे। ओवरऑल वीडियो में हमने देखा कि कैसे SSH tunnel के थ्रू Private RDS है उसको एक्सेस कर सकते हैं। नॉर्मली केस में ऐसा ही होगा कि एक RDS है जो अपना वो पब्लिकली एक्सेसिबल नहीं होगा और उसको किसी SSH tunneling या तो फिर कोई एक VPN के थ्रू एक्सेस करना पड़ता है। तो I hope कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then have a nice time.